नमस्कार। आज रंगमंच का दिन है। आज के ही दिन 27 मार्च 1961 से पूरी दुनिया में वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है। वो कहते हैं ना, हमारा जीवन एक रंगमंच है और हम उस रंगमंच के कलाकार हैं। रंगमंच एक ऐसी जगह है जहां इंसान जिंदगी के कई किस्से अपनी कला के जरिए दुनिया के सामने लाता है। चाहे नुक्कड़ नाटक हो या कोई स्टेज शो हो, रंगमंच एक वो ताकत है जिसमें कोई कलाकार अपनी कला के माध्यम से अभिनव की एक छाप छोड़ देता है। किसी शायर ने रंगमंच के बारे में क्या खूब कहा है, कुछ पंक्तियां गौर कीजिए। मैं इंसान था सच की राह का, मैं इंसान था सच की राह का, आज एक अंश बन गया। जिंदगी के हर मोड़ पर मैं रंगमंच बन गया। निभाए बहुत किरदार हर किसी के लिए, मैं ही गुनहगार और मैं ही पंच बन गया। आज भी देखता हूँ कलाकार बने हर इंसान को, क्या खूब जीता है वो दुनिया के हर रंग को, दुनिया के हर रंग को। विश्व रंगमंच दिवस का लक्ष्य दुनिया में रंगमंच को बढ़ावा देना है, ताकि कोई भी इंसान, कोई भी कलाकार अपनी भावनाओं तथा संदेश को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सके। रंगमंच कलाकार के लिए एक ऐसा सशक्त साधन है जिसमें वो अपनी कला का प्रदर्शन सरल और सहज तरीके से कर सकता है। ये रंगमंच ही है जो कई महान कलाकारों, अभिनेताओं को जन्म देता है, अपनी संस्कृति व परंपरा को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाता है। कला क्षेत्र से जुड़े कई कलाकारों को आज रंगमंच सम्मानित करता है और ज़रूरत भी है। मशीनी युग में इंसान अपनी संस्कृति व सामाजिक मूल्यों को भूलता ही जा रहा है और रंगमंच ही है जो उन मूल्यों को पीढ़ी दर पीढ़ी संभालता चला आ रहा है। हमें इसके महत्व को समझना चाहिए और दूसरों को इसके बारे में अवगत भी करवाना चाहिए। धन्यवाद।